कटनी में दो पक्षों के विवाद में चाकू छूरी चल गई, जिसमें चार लोग घायल हो गई, इस घटना से पूरे इलाके में संसनी फैल गई है, फिलहाल घायलों को अस्पताल में भरती कराया गया है, पुलिस ने मामले की जाँ शुरू कर दी है नियुकटनी बजरिया में दो पक्षों का विवाद इतना बढ़ गया कि चाको छूरी चल गई, घटना के बाद इलाकी में संसनी फैल गई, हमले में दोनों पक्ष के लोग घायल हो गई, जामकारी के अनुसार तेजराम कुश्वा का विवाद लाला शिवास्तम नाम के एक हो गया, और देखते ही देखते ही विवाद इतना बढ़ गया कि एक दूसरे पर चाकू से हमला कर दिया गया, दोनों पक्षों के लोग एक दूसरे पर चाकू लेकर भढ़ गये, घटना में चार लोग गंभी रूप से घायल हो गये हैं, जिसके बाद घायलों को कटनी के जिल असपताल में इलाज के लिए भरती कराया गया है, पुलिस ने मामले की जाश शुरू कर दिये, को एक पक्ष नहीं बोल सकते, दोनों पक्ष अपने वह साफ सुत्र हैं, दोनों पक्ष में कहीं न कहीं गुबार था, जिसकी तरह से इतनी बड़ी घटना जो घट गई, इसमें कुछ वहा हैं, जो मुन्ना भाई, उनके छोटा एक छोटा भाई और उनका एक छोटा इसलिए इतना बड़ा हासा हो गया. उसके मैं आदी हम लोग उसको नहीं मार्द हो, उसको भी लगी है, थोड़ी बहुत भी लगी हो, तेका दी हम लोग चाथू चला दिया. जो जिलास पता लाकर दोनों पक्षों कथन लेक किये गए हैं, लेक किये गए कथनों के धार पर विदी संगत कारवाई की जाती है. एक पक्ष में एक है और दूसरे पक्ष में तीन लोग घायल है. मार्पीट में जो है दोनों की मंगोडी और नास्ति की दुकान है, इस बात की बिक्री की प्रतिस परदा को ले करके दोनों पक्षों में बेवाद हुआ है. आप देख रहे हैं दखल न्यूज